तो friends पिछली वीडियो में हम लोग देखा था कि operator और syntax कैसे होते हैं, वो कैसे काम करते हैं तो आज की वीडियो में हम जानेंगे variable और data types के बारे में तो friends हम लोग चलिए सबसे पहले समझते है variables को, variables क्या होते हैं तो friends variable कुछ इस तरह से हम लोग समझ सकते हैं जैसे कि हम memory में कुछ उसमें जगा create करते हैं मतलब हम program को compiler को कहते हैं कि memory में मैं जगा कुछ बनाना चाता हूं क्यूंकि मैं उसमें कुछ रखना चाता हूं अब वो number हो सकता है, character हो सकता है, अलग-अलग data types हो सकता है तो यहां सबसे पहले मैं example दे रहा हूं इस example के थरू हम variables को समझेंगे तो assume किजिए कि मैंने एक variable बनाया int button equal to three मतलब इसमें मैं compiler को कह रहा हूं कि memory में एक block create करो एक जगा बनाओ जिसमें मैं button नाम का एक variable बना रहा हूं उसके अंदर मैं three number value को integer value को store कर रहा हूं तो इस diagram में आप देख सकते हैं बाटन में मैंने ममोरी बोक में मैंने फिरी two किया इस diagram में आपने देखा कि मैंने button बाले variable मेंDR फिरी koleका है और LED वाले variable मैं मैंने inадцal v 4 को store का तो यह जो आप लोग देख रहर है नरे इसे हम variable कहते है अब चलिए इसे थोड़ा और डिट el में समूझते है अब चलिए हम data types देखते हैं तो हमने यहां बनाया था int button equal to 3 int led equal to 4 तो यह variable हमने बनाया अब इसके data types को देखते हैं तो हमने यहां लिया int अब यह int क्या है इसको मैं example के तौर पे समझाता हूँ आपके घर में kitchen में बहुत सारे box हैं कोई आटे का है, कोई चाबल का है कोई शक्कर का है, कोई नमक का है, कोई तेल का है और कोई पानी का भी होगा fridge में तो सबका अपना particular box है उसमें आप container में समान रखते हैं अब तो ऐसा तो नहीं है कि पानी वाले में आप आटा रख दोगे या आटे वाले में आप पानी रख दोगे ऐसा तो नहीं होता है, सबका अलग-अलग तो उसी तरहीके से हम variable जब बनाते हैं तो उसमें हम value जो store करते हैं तो उसका अलग-अलग data types होता है आप कुछ number store करना चाहते हो तो number store करने के इंट इंट का मतलब होता है, इंटीजर इंटीजर value अगर store करना है तो हम लिखेंगे उसके सबसे पहले इंट, उसके बाद variable का नाम देंगे यानि कि इस नाम से हमारा जो compiler है जो program है, वो समझेगा कि इसको कहा इंटीजर करना है तो ये memory को location दे देगा ठीक है, अब इसी तरीके से हम समझेगे next, ये तो हो गया इंट, अब हम समझते है byte, byte में क्या होता है byte में ये होगा कि जैसे हम byte लिखा तो आप यहाँ देख सकते हैं इसका syntax highlight हो गया है अब इसमें होगा क्या, byte में byte जो है, 8 bit number को store करता है, 8 bit number कहने का मतलब, ये 0 से लेकर 255 तक ये value को store कर सकता है, तो byte store करने के लिए हम 0 से 255 तक का number को देखते हैं, interior value वो store करता है as example, आप मान सकते हैं byte मैंने एक variable बनाया अब उसको कुछ नाम दे देते हैं, जैसे की b कर देते है byte b equal to अब इसमें byte को लिखने का एक तरीका है, अब हम यहाँ सबसे पहले b लिखेंगे, उसके बाद फिर हम कुछ भी number इसमें add कर सकते हैं, जैसे as example, आप मान लो 1, 1, 0, 0 1, 0, 1, 0 आप इसमें कुछ भी add कर सकते हो तो यहाँ से हम इसको semi colon देकर इसको इसको terminate करते हैं, ठीक है तो यह हो गया हमारा byte variable byte data types अब next हम बढ़ते हैं char, यानि की character c-h-a-r, char इसमें आप लोग देख सकते हैं, char में as example, आप मान लो g add करना चाहते हैं, एक नाम दे दिया variable का, g या आप खुड का भी नाम दे सकते हो, जैसे मैं अपना नाम दे देता हूँ, saaf अब इसमें क्या होगा इसमें हम equal का sign देंगे अब देखिए इसमें char में हम char data types में character store कराते हैं as example, आप मान लो इसमें से मैं अपना नाम हटा देता हूँ char में my char एक data types का नाम हो गया my char, अब इसको equal का sign देंगे, अब लिखेंगे, यहाँ इस symbol के बीच में मैं कुछ भी alphabet character store कर सकते हूँ, as example, b edge तो आप यहाँ देख सकते हो, highlight यहाँ हो जा रहा है तो इसको भी हम semicolon से terminate करते हैं तो यह हो गया character data types तो friends, अब next है float data types तो float में हम लोग क्या store करते हैं, float क्या होता है float में होगा हम, हमारा floating point इसमें हम decimal point number को store करते हैं, as example, आप मान लो float मैंने एक float data types लिखा, उसका नाम दिया, मैंने एक variable का नाम दे दिया उस data types के variable का नाम flt, equal का sign दोगा मैं, अब इसमें मैं point दे कर लिख सकते हो, as example, 12.59, कुछ भी आप अपने इसाब से add कर सकते हो 12.26.8, यह add करके आप इसमें semi colon लगा दो तो यह हो गया कुछ data types अब इसका use कहा है, मैं आगे कि programming में आप लोग को बताऊँगा तो friends, उमीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इसे like, share और साथ ही साथ चैनल को subscribe जरू करना, thanks for watching